मेरे प्यारे देश वाचियों, नमस्कार कोरोना वैस्विक महमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोक टू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार ये सारे नजाने क्या क्या होता है ये मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देश वाचियों से प्रार्वना है कि ऐसे समय अपना ध्यान रखिये साथियों ये बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्युदर को देखे तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिति में है समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक वन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में लापरवाई जड़ा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें ज़्यादा सतर्कता की ज़रुत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दौरान पहुत गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाई की सोंस्ताओं को देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतर्कता दिखाने की ज़रुत है विशेशकर कंटेन्मेंट जोन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहें हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने बिना गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए ये 130 करोड देश वाच्चों के जीवन की रक्षा करने का अभियान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान नतरी कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों सबी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोए देश हो या व्यक्ति प्रधान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जंदन खातों में सीधे 31,000 करोड रुपिया जमा करवाए गए है इस दोरान 9 करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड रुपिय जमा हुए है इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान तेज गती से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आस्चरे में डुबो दिया है वो ये कि कोरोणा से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महिने एक किलो दाल भी मुप्त दी गई यानि एक तरसे देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाए गुना अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभक दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियो आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोश्णा करने जा रहा हूं साथियो हमारे हाँ वर्षा रूत्व के दोरान और उसके बाद मुख्य तौर पर क्रिशिक शेत्र में एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे त्योहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरु पुर्णे मा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंदरा अगस आएगी रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास में आएगी गनेश चतुर्थी आएगी ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बिवु हैं नवरात्री हैं दुर्गा पुजा है दशारा है दिपावली है छठी महिया की पूजा है तो हारों का ही समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना का विस्तार अब दिवाली और छठ पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोर लोगों को मुक्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई अगस सितंबर अक्तूबर नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोर से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महिया कराया जाएगा और साथ ही प्रतेक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोर रुपिय से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोर रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है और काम क्या है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की ववस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवश्चक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़ करके कहीं और जाते हैं किसी और राज्य में जाते हैं साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही है तो इसका स्रे प्रमुकृप से दो वरगों को जाता है पहला हमारे देश के महंति किसान हमारे अन्नदेता और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वज़़ से देश ये मदद कर पा रहा है आपने देश का अन्न भंडार भरा है इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है आपने इमानदारी से टैक्स भरा है अपना दाई तो निभाया है इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकावला कर पा रहा है मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान हर टैक्स पेयर का रुदे से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ उन्हें नमन करता हूँ साथियों आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेज करेंगे हम गरीब पीडीत शोसीत वंचीत हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे हम सारी एहतियाद बढ़ते हुए economic activities को और आगे बढ़ाएंगे हम आत मंदिर भर भारत के लिए दिन राट एक करेंगे हम सब local के लिए vocal होंगे इसी संक्रप के साथ हम 130 करोर देशवासियों को मिल जुल करके संक्रप के साथ काम भी करना है आगे भी बढ़ना है फिर से एक बार मैं आप सबसे प्राशना करता हूं आपके लिए भी प्राशना करता हूं आपसे आंगरह भी करता हूं आप सबी स्वस्त रहिए दो गज की दूरी का पालन करते रहिए गमशा, फेस कवर, मांस ये हमेशा उप्योग कीजिए कोई लाग परवाही मत बरती है इसी आगर, इसी कामना के साथ मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता है धन्यवाद